Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वॉक्षीट नमबर 72, 4th class 9th सब्चिक्ट इंगलिश है और ये वॉक्षीट आपके लिए 24th of January 2022 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वॉक्षीट स्टूरेंट्स उसमें Comprehensive Passes जो है वो आपको दिया गया है और इसके उपर based कुछ questions है जो हमें करने है So ये case based जो है आपके factual है जिनको आपको ध्यान से पढ़ना होता है और बहुत scoring होते हैं ये ठिक है So आपको passes रीच करना है और questions के answer बहुत ध्यान से आपको इसमें से find out करने है So वक्षीट शू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीचे बैल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की notification वो समय से मिल जाए So देखे students क्या दिया गया है आज की वक्षीट में Listening to music आज का जो ये comprehension है ये आपको दिया गया है कि जो music जो सुनते हैं ठीक है बहुत सारे बच्चे हैं जो पढ़ते हुए music सुनना पसंद करते हैं और काफी बच्चे हैं जिनका ये मानना है कि music से हम distract होते हैं हमारा ध्यान जो है वो बठता है तो इसके बारे में एक experimental आप कहा सकते हूँ कि एक study की गई है researcher के द्वारा इसके उपर research की गई और उसका जो result है वो आपके साथ यहाँ पर एक survey जो है वो share किया गया है ठीक है so देखे listening to music while studying has become a usual practice among the student population तो जो music सुनना है मतलब पढ़ने के साथ साथ music सुनना वो एक student population में एक usual practice हो चुका है while a group of students claim it can enhance their curricular efficiency ठीक है जो कुछ students है उनका मानना क्या है कि यह उनकी curricular efficiency जो है उसको क्या करता है enhance करता है यानि उनको कोई problem नहीं होती है जब वो पढ़ते हैं music के साथ और even कि वो और भी अच्छे से पढ़ पाते हैं कुछ students का तो यह मानना है ठीक है on the other hand some researchers deny such assumption और दूसरी जो है तरफ क्या है कि कुछ researchers इस चीज़ को क्या मानती है इस चीज़ को deny करते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है कि भई यह curricular efficiency को enhance करेगा the overall objective of the study was to explore the effect of music on the curricular activity of the student अब यह जो study की गई इसका main aim क्या था इसका aim था कि music का क्या effect है study के ऊपर ठीक है वो students की curricular activities पर क्या effect डालता है उसके बारे में पता करना था the study अब यह जो study की गई इसमें जो है the study involved 200 students out of which 120 students prefer listening to music while studying अब इसमें 200 students का survey किया गया total कितने students लिएगे 200 उन से पूछा गया कि भई आप बताओ कि आप जो है आपको क्या लगता है कि आप music के साथ comfortable feel करते हो या नहीं करते हो क्या आप इसके बारे में सोचते हो what's your opinion ठीक है अब उसमें से 120 students ने prefer किया that 120 students prefer listening to music अब 120 students ने prefer किया music को सुनना while studying and remaining 80 did not और 80 ने नहीं किया ठीक है उसमें से 78 ने क्या कहा 78 out of those 80 students that's listening to music while studying distracted them कि जब हम music सुनते हैं तो उससे हम चाह होते हैं distract होती है the study was carried out through two type of survey अब ये study जो है two type के survey से की गई एक तो questionnaire form में की गई questionnaire based होता है और एक experimental based ये study की गई data obtained from the response of participant is shared in the form of pie chart अब जो data जो यहाँ पे मिला ठीक है response की form में वो जो है यहाँ पे share किया जा रहा है in the form of pie chart ये इस तरह से pie chart होता है जिसमें हम percentage के through या जो है इस तरह से clear picture हमें दी जाती है वो हम pie chart के through देते हैं जैसे इसमें clear picture दी गई है कि 51% जो student है वो उनका मानना है कि music जो है concentration में help करता है ठीक है और जो music keep them calm और 31% student का मानना है कि जो music है वो उनको उनको एक तरह से शांत रखता है and only 18% student का मानना है कि यह जो है sleepiness जो है prevent करता है clear तो यहाँ पर यह दिया गया है कि इतने percentage student जो है वो इसके favor में है इतने percent student यह मानते हैं तो इस तरह से pie chart हमारी बहुत help करता है इस तरह है कि data को analysis करने में now experimental data revealed higher incidence of correct answer अब देखे data में variation आती है यहाँ पर ठीक है जो questionnaire based में और experimental data में जो variation आई उसमें experimental data के बारे में बताया गया है it revealed higher incidence of correct answer तो 75% जो है इसमें जो correct answer थे while listening to soft music than other fast track music की जो music सुनते हैं वो soft music होना चाहिए और जो मतलब fast track music है वो नहीं सुनना पसंद करते the positive findings as obtained from the study is relevant to justify the current trend of listening to music while studying as it may not pose any adverse effect on the concentration of student तो इसकी positive finding जो study से एक तरह से आप कह सकते हो कि यह study जो की यह जो data ही कठा किया उसका result क्या रहा कि जो music का current जो trend चल रहा है music सुनते हुए पढ़ने का जो यह study केगी experimental data यह बताता है कि जो study है उसके दोरान जब हम soft music सुनते हैं कि किसी तरह का कोई adverse effect नहीं है concentration पे ठीक है in fact I might also perform the performance of the students in their academic perspective ठीक है और यह जो है academic में क्या है कि हमारी पढ़ाई में हमारी performance को भी क्या करता है improve करता है तो यह study दी गई है तो आपको क्या लगता है जरूर से comment करके बताईएगा कि क्या पढ़ते हुए music सुनना वो हमारे लिए वो आपके लिए beneficial रहता है या वो आपको distract करता है अच्छी के comment में जरूर बताऊंगे एक new app के बारे में जो students में काफी जल्दी popular होती जा रही है चाहे कोई question हो कोई doubt हो या कोई concept ना समझाए बोर्स हो या ची नीच पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो इसका solution है fillo app अपने doubts को किसी भी time clear करें in these 3 easy steps सबसे पहले इस app को play store या app store से डाउनलोड कर लें अपने phone number से easily sign up कर अपने questions का picture लें या उसे type करके submit करें और फिलो आपको 60 seconds में इंडिया के top expert से live call पे connect कर देगा आपके question में आप कहाना चाहते है कि bulk की power कितनी है अगर bulb जो है वो 220 voltage पर operate हो रहा है इस battery का जो voltage है वो आपको given है 220 तो ये आपको simple relation हो गया है यहापर अब अगर को आपको और डाउट है तो आपताईए इस एप का download link नीचे description में दे दिया गया है तो जस्ट डाउनलोड फिलो नाव उसके बाद देखिए अब आपको यहाँ पर इससे regarding जो है 7 questions दिये गए है ठीके तो आईए बचो इनका हम one by one answer करेंगे first question आपको दिया गया है as per the first paragraph what was the need behind ठीके behind कर लेंगे इसको need behind conducting the study तो फॉस्ट जो paragraph है हमारा उसमें study को conduct करने के पीछे जो है क्या जुरूरत थी so the overall objective of the study was to explore the effect of music on the curricular activity of the student तो इसकी need क्या थी कि music जो curricular एक तरह की आप कह सकते हो कि activity है student की उसका क्या effect है वो explore करना था इसलिए यह study की गई second है did the data received from the two survey vary if yes why so second question है did the data received from the two surveys vary if yes why तो yes the data received from the two surveys varies ठीके तो जो data दो survey से किया गया नहीं questionnaire से किया गया experiment based पे किया गया तो वो क्या था वो vary कर रहा था as experimental data revealed higher incidence of correct answer ठीके next देखिए question number three है why were some students not in favor of listening to music some students जो है वो उसके favor में क्यों नहीं थे some students were not in favor of listening to music while studying as it caused distractions तो उनका क्या मानना था वो उसके favor में नहीं थे क्योंकि जो music है वो distraction cause करता है number fourth है how does the pie chart help us in understanding the impact of music on studies pie chart जो है वो हमारी किस तरह से help करता है music जो है impact of music on studies की क्या impact है so pie chart give us specific information about the impact of music on studies in form of percentage by which we can easily compare the data तो pie chart से हम जो है impact को clearly समझ सकते है percentage की form में और data को compare कर सकते हैं इस तरह से यह हमारी help करता है question number fifth है as per the second paragraph what type of music do the student prefer what's your opinion about it तो कैसा जो students है वो किस तरह का music सुनना पसंद करते हैं during studying ठीक है इसमें आपका क्या opinion है so students prefer soft music than other fast track music students जो हो वो soft music सुनना पसंद करते हैं ठीक है while studying as it may not pose any adverse effect on the concentration of student तो हमारा opinion गई है while studying जी studying के time पे ये adverse effect जो है वो cause नहीं करता है concentration पे students की question number six है what did the findings of the study reveal to the researcher ठीक है researcher जो थे जो नोने इसके उपर study किया तो उनको क्या result मिला एक तरह से तो the positive finding as obtained from the study is relevant to justify the current trend of listening to music while studying as it may not pose any adverse effect on the concentration of student तो यही उनकी findings थी दो उन्होंने data निकाला उससे क्या result निकला कि ये adverse effect पोज नहीं करता है concentration of students पे ठीक है question number seven what do you think about the study conducted क्या सोचते हो आप जो study conducted की गई how it may help you और यह किस तरह से आपकी help करती है the study tells us about the impact of music on the concentration ठीक है study जो है इसने हमें क्या बताया इससे हमें पता चला कि क्या बताती है ये study की concentration के उपर music का क्या impact है and जो study होती है इस तरह का data जो हम निकालते हैं वो हमारी कई तरीके से help करता है research related activities contribute to making new knowledge new knowledge के बारे में हमें बता चलता है and expand the existing knowledge जो भी हमारे पास knowledge है उसको ये enhance करता है about any situation और behavior किसी भी situation किसी भी behavior के regarding हम data जो है इस तरह से obtain कर सकते हैं ठिक है तो ये थी students आपकी आज की English की worksheet I hope सभी students को clear है कोई भी जाओट है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को ज़रूर से like कीजिए, share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए so thanks for watching, have a nice day